नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। पंजाब विधानसभा चुनाव से पहले नेताओं ने जनता से बड़े-बड़े वादों की झड़ी लगा दी है। कोई मुफ्त बिजली पानी देने की बात कर रहा है तो कोई पेंशन बढ़ाने का वादा कर रहा है, तो कोई राशन फ्री देने, तो कोई मोबाइल फ्री देने के वादे कर रहा है। पंजाब के मुख्यमंत्री Charanjit Singh Channi तो वादे करते करते इतने आगे निकल गए हैं कि वह लोगों को विदेश में सेटल कराने की बात भी कह रहे हैं। चन्नी ने कहा है कि अगर Congress अगले विधानसभा चुनाव में सत्ता में लौटती है तो वह युवाओं को एक साल के भीतर एक लाख नौकरियां देगी और उन्हें विदेश जाने में मदद करने के लिए एक कार्यक्रम भी चलाएगी। चन्नी ने कहा है कि युवाओं को विदेश में बसने के लिए अंग्रेजी भाषा की परीक्षाओं की निःशुल्क कोचिंग भी दी जाएगी। चन्नी ने कहा है कि नौकरियों का वादा एक घोषणा नहीं है, बल्कि पंजाब मंत्रिमंडल के फैसले के समर्थन में एक प्रतिबद्धता है। उन्होंने कहा है कि Congress सरकार का पहला फैसला ये नौकरियां मुहैया कराना होगा। अब जब मुख्यमंत्री इतने बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं तो मुख्यमंत्री बनने की इच्छा अपने मन में वर्षों से दबाए पंजाब Congress अध्यक्ष Navjot Singh Sidhu कहां पीछे रहने वाले हैं। सिद्धू ने वादा किया है कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में वापस आती है तो गृहिणियों को हर महीने दो हजार रुपये दिए जाएंगे। उन्होंने गृहिणियों को हर साल आठ मुफ्त रसोई गैस यानी एलपीजी सिलेंडर देने का वादा भी किया है। इसके साथ ही सिद्धू ने आगे की पढ़ाई के लिए कॉलेजों में नामांकन कराने वाली लड़कियों को दोपहिया वाहन और बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण करने वाली लड़कियों को बीस हजार रुपए देने का भी वादा किया है। इन वादों पर प्रतिक्रिया देते हुए भाजपा ने कहा है कि सिद्धू नई सरकार के गठन का इंतजार क्यों करना चाहते हैं, उनकी पार्टी की सरकार अभी से ही इन्हें लागू क्यों नहीं कर देती। हम आपको बता दें कि सिद्धू के ये वादे Aam Aadmi Party के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के उन वादों के जवाब में आए हैं, जिसमें केजरीवाल ने पंजाब में आपकी सरकार बनने पर राज्य की 18 वर्ष से अधिक आयु की महिलाओं को हर महीने एक हजार रुपये देने की घोषणा करने के साथ ही बाकायदा इसके लिए महिलाओं का पंजीकरण भी शुरू कर दिया। वह मुफ्त बिजली, पानी और शिक्षा का वादा भी कर चुके हैं। सिद्धू के वादे सामने आने पर Aam Aadmi Party के नेता राघव चड्ढा ने आरोप लगाया है कि सिद्धू Arvind Kejriwal द्वारा की गई घोषणाओं की नकल कर रहे हैं। बहरहाल पंजाब की जनता को मुफ्त में क्या-क्या मिलेगा यह तो चुनाव परिणाम के बाद ही पता चलेगा, लेकिन जहां तक मुद्दों की बात है तो पंजाब में भाजपा और उसकी सहयोगी पार्टी के नेता Captain Amarinder Singh ने राज्य और राष्ट्र की सुरक्षा को सबसे अहम मुद्दा बना लिया है। Captain Amarinder Singh तो यहां तक कह रहे हैं कि भाजपा ही एकमात्र राजनीतिक पार्टी है जो राज्य की सुरक्षा और आर्थिक चुनौतियों की सुध ले सकती है। Congress में रहते समय भाजपा के घोर विरोधी रहे Captain Amarinder Singh अब कह रहे हैं कि उनकी पार्टी का आगामी विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा और शिरोमणि Akali Dal संयुक्त के साथ गठबंधन राष्ट्रीय और राज्य के हित में है। उल्लेखनीय है कि Captain Amarinder Singh ने पिछले साल मुख्यमंत्री पद से हटाए जाने के बाद राज्य में सत्तारूढ़ Congress छोड़ दी थी और अपने नए राजनीतिक दल Punjab Lok Congress का गठन किया था। दूसरी ओर मुख्यमंत्री बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं तो शिरोमणि Akali Dal के प्रमुख और पंजाब के पूर्व उप मुख्यमंत्री Sukhbir Singh Badal भी बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि अगर चुनाव के बाद उनकी पार्टी सत्ता में आती है तो फर्जी विज्ञापन लगाकर मुख्यमंत्री के तौर पर जननिधि का दुरुपयोग करने के लिए Charanjit Singh Channi के खिलाफ एक आपराधिक मामला दर्ज किया जाएगा। आगामी विधानसभा चुनाव में शिरोमणि Akali Dal और बहुजन समाज पार्टी गठबंधन का नेतृत्व कर रहे Sukhbir Singh Badal ने कहा है कि जनता की निधि का दुरुपयोग करना अपराध है। पंजाब में नेताओं द्वारा किए गए वादों पर सरसरी निगाह डाली जाए तो एक चीज साफ है कि सभी दल महिलाओं को लुभाने का प्रयास कर रहे हैं और अब तक किए गए वादों में से अधिकांश महिलाओं के लिए ही हैं। दरअसल पंजाब की तीन करोड़ से ज्यादा की आबादी में महिलाओं की संख्या अच्छी खासी है। लोकसभा चुनाव के समय की मतदाता सूची के हिसाब से पंजाब में दो दशमलव शून्य चार करोड़ मतदाताओं में से छियानवे दशमलव उन्नीस लाख महिलाएं थीं। पिछले कुछ चुनाव के ट्रेंड देखें तो पुरुषों के मुकाबले महिलाएं ज़्यादा मतदान करती हैं, इसीलिए विभिन्न पार्टियां महिलाओं के लिए बड़े-बड़े वादे कर रही हैं। अब पार्टियां भले महिलाओं से वादे कर रही हों, लेकिन महिलाओं को बस में मुफ्त सफ़र की सुविधा या महीने में हज़ार रुपए का भत्ता नहीं, बल्कि सुरक्षा और समाज में बराबरी का अधिकार और शिक्षा की सुविधा चाहिए। पंजाब में सत्तारूढ़ Congress के बड़े नेताओं की पत्नियों ने ही जिस तरह महिलाओं से किए जा रहे वादों का विरोध करते हुए इसे महिलाओं के वोट खरीदने के समान बताया है, वह दर्शाता है कि अपने अधिकारों के प्रति महिलाएं अब जागरूक हो चुकी हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।